चावल खाने से होने वाले दस नुकसान। एक, चावल में मौजूद कार्बोहाइड्रेट्स और शक्कर के कारण इसकाअधिक सेवन वजन बढ़ाता है। यदि इसे अधिक मात्रा मेंखाया जाए तो यह मोटापे के बढ़ने का कारण बनता है। दो, चावल अपेक्षाकृत अधिक मात्रा में कार्बोहाइड्रेट्स का स्रोत होता है, जिसके कारण यह रक्त शर्करा के स्तर को तेजी से बढ़ाता है। यदि किसी को मधुमेह या शुगर की समस्या है तो उन्हें चावल के सेवन से दूर रहना चाहिए। तीन, कुछ लोगों को चावल से एलर्जी होती है और इससे उन्हें खांसी, चकत्ते और दानों की समस्या हो सकती है। यदि आपको ऐसे लक्षण होते हैं तो चावल के सेवन को कम करना या बंद कर देना उचित हो सकता है। चार, चावल में मौजूद प्रोटीन कुछ लोगों में एलर्जी कर सकता है, जिसकी वजह से पाचन को अस्तव्यस्त कर सकता है और पेट संबंधी समस्याओं का कारण बन सकता है। यदि आपको चावल से एलर्जी है तो चावल की जगह अन्य अनाज जैसे कि चना, जौ, बाजरा आदि का सेवन कर सकते हैं। पाँच, बासी चावल में बैक्टीरिया बढ़ जाते हैं, जो पेट में संक्रमण का कारण बनते हैं। यह पाचन संबंधी तकलीफें जैसे पेट दर्द, डायरिया और उल्टी का कारण बनते हैं। छह, बासी चावल में पानी की कमी होती है, जिससे यह सूखा और कठोर हो जाता है। ऐसा चावल खाने से पाचन में समस्याएं होती हैं और भूख कम लगती है। सात, बासी चावल को लंबे समय तक रखने के कारण इसमें पोषक तत्वों की मात्रा कम हो जाती है। यह खाद्य सामग्री आपको उचित पोषण नहीं प्रदान कर सकती है और ऊर्जा की कमी पैदा करती है। आठ, चावल में मौजूद कार्बोहाइड्रेट्स रात में खाए जाने पर वजन बढ़ने का कारण बनते हैं, इसलिए यदि आप वजन कम करने की कोशिश कर रहे हैं तो रात में अधिक चावल खाने से बचें। नौ, रात में चावल खाने से कुछ लोगों को पाचन संबंधी समस्याएं होती हैं, जैसे पेट दर्द, गैस, एसिडिटी आदि। यदि आपको इन समस्याओं का सामना हो रहा है तो रात में चावल खाने से परहेज करें। दस, चावल में मौजूद कार्बोहाइड्रेट्स के कारण उच्च रक्तचाप की समस्या हो सकती है। यदि आपको उच्च रक्तचाप की समस्या है तो रात में चावल खाने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श करें। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।